नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ अदरक का हलवा। अदरक हमारे सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है, ज़ुकाम, खांसी, सर्दी सभी मिटा देती है। और ये अदरक का जो मैंने आज हलवा बनाया है काफ़ी हेल्दी है, बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगा। ये बहुत ही टेस्टी भी बनता है साथ ही साथ। और ये हलवे की खास बात यह है कि आप इसे एक बार बनाकर रख दें और 15 से 20 दिन तक आप इसे खा सकते हैं। तो चलिए बिल्कुल भी देर नहीं करते, बनाना शुरू करते हैं। तो अदरक का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर 150 ग्राम अदरक ले लिए और इस अदरक को मैंने अच्छे से पानी से धो लिया, फिर सूखे साफ़ कपड़े से मैंने साफ़ कर लिया है। अब इसे हम इस तरह से छीलेंगे। इसी तरह से मैंने सारी अदरक को छील लिया है और इसके जो छिलके हैं उसे एक डब्बी में भरकर रख दे। जब भी आप चाय बनाएं तो आप उसमें डाल सकते हैं और स्वाद वही आएगा अदरक का ही। तो इसे मैंने रख दिया है डब्बी में भरकर और ये जो अदरक मैंने छील के रखी है अब इसके हम टुकड़े करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसके इस तरह से रफली टुकड़े कर रही हूँ क्योंकि इस टुकड़ों को हम मिक्सर में डालकर पीसने ही वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अदरक को टुकड़ों में काट लिया है और मिक्सर में डालकर इसे ढककर हम अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से अदरक को पीसकर तैयार कर लिया है, देख सकते हैं कोई भी टुकड़ा रहना नहीं चाहिए, पूरा आपको अच्छे से इसे पीस लेना है। अब इसे हम साइड में रख देंगे और गैस के ऊपर मैंने रख दी है एक कढ़ाई और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ 2 से 3 चम्मच जितना घी। घी यहाँ पर आप देख सकते हैं पिघल चुका है। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा कप गेहूँ का आटा, जो हम रोटियों के लिए इस्तेमाल करते हैं वही। अब बिल्कुल धीमी आंच पर इसे हमें 5 से 6 मिनट तक भूनना है। आप आंच बिल्कुल भी तेज़ ना करें, उससे क्या होगा आटा जल भी सकता है और स्वाद बिगड़ सकता है। तो आप बिल्कुल ही धीमी आंच पर इसे 5 से 6 मिनट तक भूनें। जैसे जैसे आप इसे भूनते जाएंगे आटे का कलर चेंज होता जाएगा। तो आप देख सकते हैं 5 से 6 मिनट के बाद आटा अच्छे से भुन चुका है और एक खुशबू भी आना शुरू हो जाएगी। तो अब ये आटे को हम इस तरह से एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसी कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ फिर से 2 चम्मच जितना घी। तो घी यहाँ पर अच्छे से पिघल चुका है। तो अब ये जो हमने अदरक को पीस के रखा था ये डाल देंगे और इसे भी हम धीमी आंच पर भूनेंगे। तो यहाँ पर इसे हमें 6 से 7 मिनट तक भूनना है। जैसे जैसे आप इसे भूनेंगे अदरक का जो रंग है वो भी बदलेगा और इसका कच्चापन भी दूर होगा। बीच में मैं इसके अंदर डाल रही हूँ 1 चम्मच जितना घी और, और इसे हम अच्छे से भूनते जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे भूनती जा रही हूँ तो थोड़ा सा ये कढ़ाई में चिपक रहा है। अगर आप, अ, नॉनस्टिक इस्तेमाल करते तो नहीं चिपकेगा। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से भून लिया। अब इसके अंदर ये भुना हुआ आटा डाल देंगे। आपको ध्यान रखना है आटा जब भूने और अदरक को भूने तो आंच बिल्कुल ही धीमी रखें, अब ये मैंने भुना हुआ आटा इसके अंदर डाल दिया। अब अच्छे से इसे हम मिलाएँगे आटे के अंदर और ये अदरक का हलवा काफ़ी फ़ायदेमंद है। आप इसे बनाएँ ज़रूर और इसे खाएँ सुबह शाम, बच्चों को भी खिलाएँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अदरक के अंदर मैंने आटे को अच्छे से मिला लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा कप कटा हुआ गुड़। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने गुड़ को बारीक काट लिया है। एकदम मोटे मोटे टुकड़े ना डालें, गुड़ को बारीक काट लें ताकि अच्छे से ये जल्दी से पिघल जाए। तो यहाँ पर हमें गुड़ की कोई चाशनी नहीं बनानी है, बस गुड़ को हमें पिघलाना है। तो इस तरह से हम मिलाते जाएँगे। तो देख सकते हैं थोड़ा सा बीच बीच में इस तरह से दबाएँगे भी ताकि क्या जो गुड़ है वो अच्छे से पिघल जाए। तो आप देख सकते हैं गुड़ के जो टुकड़े थे अच्छे से पिघल चुके हैं और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ अभी एक चम्मच और घी और इसे एक बार मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना ये बढ़िया लग रहा है, सारा गुड़ भी अच्छे से पिघल चुका है। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप दूध। तो यहाँ पर जो दूध है आप कच्चा भी इस्तेमाल कर सकते हो, उबला हुआ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और तो दूध डालने के बाद अच्छे से इसे हमें मिलाते जाना है और यहाँ पर जो दूध है उसे सूखने तक इसे हमें पकाना है। तो इसी तरह से चलाते जाएँ। तो जैसे कि मैंने आपको कहा, आप देख सकते हैं जो दूध है वो सूखता जा रहा है। अच्छे से इस तरह से हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे आधा कप नारियल का बुरादा और अच्छे से हम मिलाएँगे। नारियल के बुरादे से बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा। और अगर आपको कम पसंद है तो आप कम भी डाल सकते हैं, नहीं पसंद है तो आप नहीं भी डाल सकते हैं, पर इससे स्वाद और भी बढ़िया आता है। तो यहाँ पर डालने के बाद मैं इसे मिलाती जा रही हूँ और देखिए अच्छे से इस तरह से हो चुका है। उसके बाद मैंने यहाँ पर काली किशमिश ली है, बादाम लिए हैं, किशमिश ली है और ये काजू लिए हैं। बादाम और काजू को मैंने इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है। ये सब हम डालेंगे तो इसकी मात्रा आपके ऊपर है, आप कम भी डाल सकते हैं, ज़्यादा भी डाल सकते हैं और जो आपको पसंद हो, जैसे आपको काजू और बादाम ही पसंद हो तो आप वो भी डाल ही सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये चारों डाल दिया है। अब अच्छे से मिलाती जा रही हूँ और जैसे जैसे आप इसे मिलाते जाएंगे घी इसमें से रिलीज़ होना शुरू होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें से घी इस तरह से थोड़ा बहुत निकला है। अच्छे से मैंने मिला लिया है और हमारा जो ये हलवा है बनकर तैयार है। बढ़िया सी खुशबू आ रही है। वैसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। ऊपर से मैं थोड़े से और बादाम, काजू, काली किशमिश और किशमिश डाल रही हूँ। तो लीजिए तैयार है सर्दियों के लिए ख़ास बहुत ही बढ़िया, मज़ेदार, हेल्दी, सर्दी ज़ुकाम खांसी सब भगाने वाला ये अदरक का हलवा। इसे ज़रूर बनाएं और आप इसे बनाकर एक डब्बे में भरकर रख सकते हैं पंद्रह से बीस दिन तक फ्रिज में। तो इसे ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।